स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में class 10 के विज्ञान पेपर हल के बारे में अध्ययन करेंगे। जो पेपर कोड है 824 BL, तो 824 BL paper को हल करके आज इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहला प्रश्न क्या आया हुआ था। तो यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया है कि अवतल दर्पण के फोकस पे रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। तो अवतल दर्पण के अगर फोकस पे जो रखा जाता है वस्तु को, उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा? पहला दिया है वक्रता केंद्र है, दर्पण के पीछे, अनंत पर, ध्रुव पर। तो इसका उत्तर हो जाएगा तीसरा वाला ऑप्शन, अनंत पर बनता है। फोकस पे रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अनंत पर बनता है। तो इसमें तीसरा वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर इसका ख देखेंगे, निम्न में से दिए गए प्रश्नों में प्रकाश का चाल न्यूनतम होती है। प्रकाश का चाल सबसे कम किसमें होता है? हीरा है, जल है, कांच है, किरोसिन में। तो याद रखेंगे हीरा में प्रकाश का चाल सबसे कम होता है। इसमें पहला वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। गौ वाला प्रश्न दिया गया कि पाँच ओम प्रतिरोध तार को पाँच बराबर टुकड़ों में काटने पर प्रत्येक टुकड़े का प्रतिरोध होगा। तो पहले पाँच ओम का प्रतिरोध था, इसको पाँच बराबर भाग में काटेंगे तो पाँच से जब भाग कर देंगे तो पाँच पाँच कट गया बराबर एक। चौथा ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। पाँच ओम का जब प्रतिरोध है, इसको पाँच बराबर भागों में जब काटेंगे तो पाँच से भाग कर देंगे तो जब पाँच से पाँच कट जाएगा तो उत्तर कितना आ जाएगा? एक आ जाएगा। इसमें चौथा वाला ऑप्शन क्या है? सही है। आगे देख सकते हैं वैद्युत शक्ति का मात्रक है। तो वैद्युत शक्ति या वैद्युत सामर्थ्य का मात्रक क्या होता है? वाट। याद रखेंगे वाट होता है। मतलब वैद्युत शक्ति का मात्रक अश्व शक्ति भी होता है। तो यहाँ पर यहाँ ऑप्शन में देखेंगे अश्व शक्ति नहीं दिया गया, केवल वाट दिया गया है। तो इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा? वाट हो जाएगा। तो शक्ति का मात्रक वाट होता है। अगला प्रश्न जो देख सकते हैं क्या आया है, वाहनों में उत्तल दर्पण का उपयोग क्यों किया जाता है? तो इसका सभी प्रश्नों का हल जो है अलग से एक वीडियो बनाया जाएगा, जिसमें संपूर्ण जो है अति लघुत्तरीय और विस्तृत प्रश्नों का हल रहेगा। उसका जो है वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा और उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहां से जा करके जो है आप वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में केवल जो है बहुविकल्पी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। अब देख सकते हैं रसायन विज्ञान में कौन-कौन से प्रश्न आए हुए थे और इसका उत्तर क्या है। तो यहाँ पे दिया गया प्रोपेनल। अब प्रोपेनल का सूत्र क्या होता है? तो प्रोपेनल का जो सूत्र होगा सी थ्री एच जो है सिक्स ओ हो जाएगा, C three H six O. ये किसका सूत्र है? प्रोपेनल का सूत्र होगा। इसमें दूसरा वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा।
तो गौ वाला प्रश्न दिया गया, ठंडे तनु अम्ल से हाइड्रोजन गैस बनता है। तो ठंडे तनु अम्ल से हाइड्रोजन गैस किससे बनता है? सिलिका से, कॉपर से, जिंक से, कार्बन से। तो याद रखेंगे इसमें जिंक से जो है, जिंक से जो है ठंडे तनु अम्ल से हाइड्रोजन गैस बनाता है। इसमें तीसरा वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आगे देख सकते हैं बेकिंग सोडा बनाने की जो है विधि बताना है, गुणधर्म बताना है। तो यह जो अगले भाग के वीडियो में जो है इसका संपूर्ण हल करके बताया जाएगा। आगे देख सकते हैं आगे क्या दिया गया, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, हर साल पूछने वाला प्रश्न आया हुआ है। मानव में गुणसूत्रों की संख्या होती है, तो मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो छियालीस होता है। बहुत आसान प्रश्न आया हुआ था। आगे देख सकते हैं निम्न में कौन सा मादा जनन तंत्र भाग नहीं है। यहाँ पर मादा जनन तंत्र भाग नहीं बताना है, तो अंडाशय, गर्भाशय, शुक्रवाहिका, डिम्ब डिम्बवाहिनी। तो यहाँ पर अंडाशय, गर्भाशय और डिम्बवाहिनी जो होता है वह मादा जनन तंत्र होता है, लेकिन शुक्रवाहिका जो होता है वह जो है जनन तंत्र है। क्या है? मानव जनन तंत्र में आता है, मादा जनन तंत्र में नहीं आता है। तो यह जो है शुक्रवाहिका जो है यह मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। इसमें तीसरा वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। आगे देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा जीन प्रारूप शुद्ध गोल बीजों को प्रकट करता है। दोनों जो है स्मॉल टी है, और यहाँ कैपिटल टी, एक स्मॉल टी है, एक स्मॉल टी कैपिटल टी है, दोनों जो है कैपिटल आर है। तो इसमें चौथा वाला ऑप्शन जो हो जाएगा डबल आर जो देख रहे हैं, ये जो कैपिटल आर है, ये आर आर जो होता है उसे शुद्ध गोल बीज का प्रकट करता है। इसमें चौथा ऑप्शन सही है। तो अगला प्रश्न दिया गया, पादपों में जाइलम का कार्य करता है। अब पादपों में जाइलम का कार्य कौन करता है? उत्सर्जित वर्ज्य पदार्थों का संवहन, जल का संवहन, भोजन का संवहन, अमीनो अम्लों का संवहन। तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा दूसरा वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही होगा, जल का संवहन जो है पादपों में जाइलम का कार्य करता है। इसमें दूसरा ऑप्शन क्या है? सही है। तो उम्मीद करते हैं ये सभी विकल्प जो है ऑप्शन जो है समझ में आ गया होगा। अब यहाँ मेंडल का प्रयोग के आधार पर प्रभावी तथा अप्रभावी लक्षणों को समझाना है, तो इसको जो है अगले भाग के वीडियो में संपूर्ण प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।